मध्य प्रदेश में कपास का 50 लाख क्विंटल उत्पादन है और इसमें अकेले पूर्वी निमाड़ में 20 लाख क्विंटल कपास उत्पादन किया जाता है। प्रदेश में निमाड़ का खंडवा खरगोन कपास मंडी हब के रूप में तेजी से उभर रहा है। इससे निमाड़ के कपास का निर्यात हर साल विदेशों में बढ़ रहा है। पूर्वी निमाड़ के सफ़ेद सोने की चमक चाइना तक भी है। कपास की डिमांड चाइना, पाकिस्तान, बांग्लादेश आदि देशों में बढ़ चुकी है। चालू सीजन में ही कपास मंडी का मॉडल रेट दस हजार रुपये देखने को मिला है। यही मॉडल दाम आगे भी बरकरार रहा तो इस साल निमाड़ में 1800 करोड़ का कारोबार होने की उम्मीद है और इसका सीधा लाभ निमाड़ में कपास की खेती करने वाले किसानों को मिल सकता है। खंडवा में करीब 6 लाख क्विंटल कपास मंडी में बिक चुका है। चालू सीजन में कपास की खेती अच्छी है और संभावना है कि पिछले साल की तुलना में इस साल अधिक आवक होगी। बीते साल औसत दाम आठ से दस हजार रुपये प्रति क्विंटल की दर से देखने को मिले थे। इससे कपास मंडी में करीब 500 करोड़ रुपए का कारोबार हुआ। अब मंडी में मूल्य बरकरार रहा तो इस साल भी किसान मालामाल हो सकते हैं। चालू सीजन में भी कपास की फसल अच्छी है। मौसम ने साथ दिया तो उपज अच्छी क्वालिटी की होगी और इस पर शुरुआत में ही दस हजार रुपये मॉडल रेट निर्धारित हुआ है। उधर कृषि उपज मंडी में कपास की आवक पिछले कुछ सालों की तुलना में बीते सीजन में अच्छी रही। कपास के साथ साथ अनाज की आवक से भी मंडियों में अच्छी आवाजाही देखने को मिली। बीते साल की तुलना में वर्ष 2021-22 में कपास, सोयाबीन, गेहूँ समेत मोटे अनाज और सब्जी फल मंडी का शुल्क 20 करोड़ रुपए से अधिक आया। इसी तरह हरसूद, पंधाना और मुंदी मंडी में किसानों के उत्पादों की आवक अच्छी होने से खजाना फायदे में रहा। इधर निमाड़ में सफेद सोने की चमक हर साल बढ़ रही है। पिछले कई सालों से लगातार मॉडल रेट बढ़ता जा रहा है। यही कारण है कि यहाँ की कपास की खपत विदेशों में भी है। खंडवा में बावन हजार हेक्टेयर में कपास की खेती हो रही है। करीब 40 से पैंतालीस हजार किसान खेती कर रहे हैं। औसत छह से आठ लाख क्विंटल उत्पादन है। खरगोन में 10 से 12 लाख क्विंटल उत्पादन है। वहीं बुरहानपुर और बड़वानी में सफेद सोने की चमक हर साल बढ़ी है। इंदौर संभाग के आठ जिलों में कपास उत्पादन बढ़ रहा है। अकेले खंडवा में वर्ष 2017-18 से लेकर अब तक कृषि मंडी में किसान 32 लाख क्विंटल से ज्यादा कपास लेकर पहुँचे हैं। इसकी औसत कीमत प्रति क्विंटल अगर आठ हजार रुपये लिया जाए तो इस औसत से पच्चीस हजार करोड़ रुपए से अधिक कीमत हो सकती है। Bureau report, market times TV.